हेलो बच्चों, मैं हूँ हेमलता वैद और आज की इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज का विषय है हिंदी और अध्याय है पंद्रह। तो इस अध्याय में हम जानेंगे Kuch Aur Baten, यानी एक और अनेक और उल्टे अर्थ वाले शब्द, ठीक है? तो पहले मैं आपको ये पाठ पढ़ाऊंगी और उसके बाद मैं आपको कुछ और दिखाऊंगी। तो बच्चों, इस वीडियो को बहुत ही गौर से देखें। एक डाल पर तीन तोते थे। एक तोता नीचे गया, दो तोते गए ऊपर उड़, ठीक है? एक तार पर चार कपड़े थे। एक कपड़ा गीला था, तीन कपड़े सूखे थे। मेज पर चार समोसे थे। एक समोसा ठंडा था, तीन समोसे गर्म थे। गमलों में पांच पौधे थे। एक पौधा छोटा था, चार पौधे बड़े थे। बिल में तीन चूहे थे। एक चूहा अंदर था, दो चूहे बाहर आ गए। एक बार फिर से पढ़ते हैं। एक डाल पर तीन तोते थे। एक तोता नीचे गया, दो तोते गए ऊपर उड़। एक तार पर चार कपड़े थे। एक कपड़ा गीला था, तीन कपड़े सूखे थे। मेज पर चार समोसे थे। एक समोसा ठंडा था, तीन समोसे गर्म थे। गमलों में पांच पौधे थे। एक पौधा छोटा था, चार पौधे बड़े थे। बिल में तीन चूहे थे। एक चूहा अंदर था, दो चूहे बाहर आ गए। तो बच्चों, आपको कुछ समझ में आया? हम्म, जरूर आया होगा। तो ये अध्याय है एक और अनेक और उल्टे अर्थ वाले शब्दों पे बना, यानी तोता तोते, नीचे ऊपर, कपड़ा कपड़े, गीला सूखे, समोसा समोसे, ठंडा गरम, पौधा पौधे, छोटा बड़े, चूहा चूहे, अंदर बाहर। तो यहाँ से हमें ये बिल्कुल समझ में आता है कि जब हम एक यानी संख्या एक हो तो हम उसे एक बोलते हैं और अगर एक से अधिक हो तब उसे हम अनेक बोलते हैं। जब वहाँ एक है तो उसे हम तोता, एक तोता, और जहाँ ज़्यादा है यानी एक से अधिक तो हम उसे कहते हैं तोते। कपड़ा यानी एक कपड़ा और ज़्यादा मतलब एक से ज़्यादा तो हो गए कपड़े। समोसा समोसे, पौधा पौधे, चूहा चूहे। तो बिल्कुल इसी तरह आपको पता है उल्टे अर्थ वाले शब्द भी यहाँ छुपे हैं।
उल्टे अर्थ वाले शब्दों को हम विलोम शब्द भी कहते हैं। उल्टे अर्थ वाले शब्दों को हम विलोम शब्द भी कहते हैं, ठीक है? तो क्या है उल्टे अर्थ वाले? इंग्लिश में हमने पता है कि ऑपोजिट मीन्स उल्टा, है ना? तो उल्टे अर्थ वाले शब्द मीन्स ऑपोजिट वर्ड्स। नीचे ऊपर, गीला सूखा, गीला सूखा होगा, ठंडा गरम, छोटा बड़ा, अंदर बाहर, ठीक है? तो इसी तरीके से हम दूसरे पृष्ठा में जाते हैं। यहाँ भी बिल्कुल एक ही चीज़ है, एक बार पढ़ लेते हैं। आसमान में सात चिड़िया उड़ रही थी, एक चिड़िया आगे थी, बाकी चिड़िया पीछे थी। तो चिड़िया चिड़िया, इसमें चंद्रबिंदु नहीं है और इसमें ऊपर चंद्रबिंदु है, यानी ज्यादा है, एक से अधिक है। आगे पीछे, तो आगे और पीछे हो गए विलोम शब्द, यानी उल्टे अर्थ वाले शब्द। एक डाल पर छह लीचियां थी, एक लीची पकी थी, पांच लीचियां कच्ची थी। सो पकी कच्ची और पका कच्चा। दादाजी के पास तीन कटोरियां थी, एक कटोरी भरी थी, दो कटोरियां खाली थी। तो कटोरी कटोरियां, एक अनेक, भरी खाली, यानी विलोम शब्द। कमरे में चार खिड़कियां थी, एक खिड़की खुली थी, तीन खिड़कियां बंद थी। खिड़की खिड़कियां, खुली बंद, ठीक है। तो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ एक चार्ट जो कि मैंने बनाया है, और आप अगर सब बना ले तो आपको भी बहुत ही फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि इस अध्याय से हमें बिल्कुल ऐसे ही पढ़ना है। तो ये क्या है? एक और अनेक का चार्ट, मतलब एक और एक से अधिक मतलब अनेक। तोता तोते, कपड़ा कपड़े, समोसा समोसे, पौधा पौधे, चूहा चूहे, चिड़िया चिड़िया, लीची लीचियाँ, कटोरी कटोरियाँ, खिड़की खिड़कियाँ। इसके बाद क्या है? इसके बाद है उल्टे अर्थ वाले शब्द या विलोम शब्द। तो उल्टे अर्थ वाले शब्दों को हम विलोम शब्द भी कहते हैं। तो ये क्या है? उल्टे यानी ऑपोजिट। नीचे ऊपर, गीला सूखा, ठंडा गरम, छोटा बड़ा, अंदर बाहर, आगे पीछे, पका कच्चा, भरी खाली, खुला बंद। ठीक है, तो आपको ऐसा ही चार्ट बनाना है और आपको याद करना है, क्योंकि इस अध्याय से ऐसे ही आने वाला है एग्जाम में। अब कुछ हम हल्के फुल्के हल्के फुल्के पल के बारे में जानते हैं, यानी पृष्ठा अंक इकसठ, ठीक है? तो यहाँ क्या है हम देख लें। बताए मैं कौन हूँ, यानी कुछ ज़्यादा इंटरेस्टिंग है यहाँ। हमें खोजना है, हमें ढूंढ के निकालना है कि इन तीनों ऑप्शंस में कौन से वाले करेक्ट आंसर्स हैं, कौन से वाले सही है। तो हमें बताना है कि मैं कौन हूँ। बादल आने पर खुश हो जाऊँ, पंख फैलाकर नाच दिखाऊँ। तो बच्चों कौन होता है इन तीनों में? मोर। मोर बादल आने पर खुश हो जाते हैं, वह पंख फैलाकर नाच दिखाते हैं। तो आंसर क्या है? मोर। कोए जैसी काली हूँ, बोर की महक मुझे भी मुझे है भाती, खुश होकर मीठे स्वर में गाना हूँ गाती। तो कौन सी चिड़िया है वो? कोए कोए जैसी काली होती है लेकिन खुश होकर मीठे स्वर में गाना गाती है। कोयल। मैं हूँ सुंदर पक्षी, रंग है मेरा हरा हरा, बातें करता हूँ मानव की तरह, यानी तोता। बहुत दिखाई ना पड़ूं, बहुत दिखाई ना पड़ूं, दिन में सोऊं रात में जागूं, बड़ी बड़ी आंखों से ताकूं, यानी उल्लू, जो कि दिन में सोता है और रात को जागता है। तो बच्चों ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद।